एक रिसर्च आपके सामने रख देते हैं। बाल्टिक ड्राई, जी हाँ, यहां पर भारी भरकम गिरावट देखने को मिल रही है। अब इसकी पूरी डिटेल, एग्जैक्टली हम क्यों बात कर रहे हैं, इसकी गिरावट पर असर क्या होगा, सारी डिटेल लेकर वरुण हमारे साथ बने हुए हैं। वरुण, बताइए क्या हुआ है बाल्टिक ड्राई के साथ?
अरे जोरदार गिरावट हुई है, आई मीन ऐतिहासिक गिरावट है।
अभी तो रिकवर कर रहा था कुछ समय पहले तक।
कुछ समय पहले कर रहा था, लेकिन 22 दिसंबर से जो गिरना शुरू हुआ है, इनफैक्ट उन्नीस सौ चौरासी के बाद की सबसे बड़ी गिरावट जो है बाल्टिक ड्राई इंडेक्स में 3 जनवरी को देखने मिली थी।
हाँ।
करीब 18% की इंट्राडे में गिरावट हुई है एक इंडेक्स में।
अठारह परसेंट क्या बात कर एक ही दिन में?
हाँ, वो एक ही दिन में। और 22 तारीख से जो लगातार गिर रहा है, कभी 2% कभी 4% गिर गिर के गिर गिर के आप सोचिए तब से अब तक करीब 33-34% के आसपास की गिरावट जो है इस बाल्टिक ड्राई इंडेक्स में आ चुकी है। ये शुरुआत हुई दरअसल चाइना में जो कोविड के केसेस बढ़े उसके बाद जो शिपमेंट्स थे उसमें थोड़ी बहुत कमी आई है और वो कमी इतनी आ चुकी थी कि इस, इतनी ज्यादा गिरावट हुई। अब होता ही है ना कि वैसे भी साल की शुरुआत में अगर आप देखेंगे तो इस तरह का ट्रेंड देखने मिलता है। बाल्टिक ड्राई इंडेक्स जो है वो साल की शुरुआत में गिरता है, लेकिन 2% 4% 5% गिर गया उतना बहुत होता है। एक दिन में 18% गिर जाए ऐसा हालत आज तक देखना नहीं मिला था बाल्टिक ड्राई इंडेक्स में, और उन्नीस सौ चौरासी के बाद पहले बार इस तरह की गिरावट देखने मिली। दरअसल कुछ और इंडेक्सेस है जैसे कि केप साइज नाम का एक इंडेक्स है और उसमें केप साइजेस जो कंपनीज है उनके अर्निंग्स में पांच हजार दो सौ डॉलर के आसपास की गिरावट हुई है। ये दरअसल कोल और स्टील मेकिंग जो इंग्रेडिएंट्स है जैसे कि आयरन और उसका शिपमेंट करती है। पनामा एक्सेस ये जो है इनके, इनकी अर्निंग्स में करीब 800 से 900 डॉलर के आसपास की गिरावट देखने मिली है। कोल और जो ग्रेन्स है, ग्रेन कार्गो जो है उसका शिपमेंट करती है। तो कहीं ना कहीं जो शिपमेंट्स है उसमें कमी आ रही है और ये इसलिए आ रही है क्योंकि जैसे कि मैंने कहा कि इन्फ्लेशनरी प्रेशर्स के चलते ओवरऑल ट्रेड सेटअप जो है वो ग्लोबली काफी कमजोर हो चुका है। उसका इंपैक्ट बाल्टिक ड्राई इंडेक्स पे आपने देखा, उसका इंपैक्ट इंडियन शिपिंग कंपनीज पे भी हो सकता है। इसके लिए पूरे स्पेस पे आप नजर रखिएगा।
बिल्कुल, और नजर हमारी बनी हुई है। इनफैक्ट हम देख रहे हैं वरुण के।